पता है लाइफ में कभी भी किसी भी मोड पे आपको ऐसा लगे कि आपने जो decision लिया था वो गलत हो गया या आपके हिसाफते चीज़े नहीं चली चाहे वो financial decision हो चाहे वो professional decision हो चाहे वो personal decision हो X Y Z पता है घबराओ मत क्यों उसका reason क्या है आपके इतने guts होने चाहिए कि उस decision का अगर negative outcome आया है तब भी उस decision को आप fully accept करें उसका onus आप रखें और ये चीज़ देखें कि आगे ऐसी गलती जो हमसे हुई वो दुबारा repeat नहीं हो क्योंकि obviously बात है अगर को decision आपने लिया है आपने तो अच्छा सोच के ही लिया होगा लेकिन चाहे वो circumstances की वज़े से चाहे वो आपकी thinking capability की वज़े से ये किसी भी वज़े से decision सही नहीं बैठा चाहे external factors हो चाहे internal factors हो इसका मतलब ये नहीं कि आप अपनी decision making power को doubt करने लगे decision work ने किया but main चीज क्या है main चीज है कि उस decision की आप ओनस लें आप ये responsibility रखे कि yes ये चीज मैंने करी थी मेरा decision था तो इसका जो भी negative outcomes है वो भी मुझे जहल लें तो इससे क्या होगा ना कि आप आगे हो गलती repeat नहीं करोगे और हमेशा एक बात यादतना काई बार कहते भी ह कि पहले जब आपसे गलती हुई और आप फेल हुए तो तब आपने जीरो से start किया था इस बार आपसे जो गलती हुई तो आपने जीरो से start नहीं किया you are now an experienced person आपको मालूम है कि कहां चीजे गलत हुई और क्या चीजे थी जहां आप improve कर सकते हो तो main चीज है कि कभी भी बाप बाप, ओ के?